हेलो फ्रेंड्स, Aao Dekhe Jane में आपका स्वागत है। आप हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। आज हम आपको हजारी प्रसाद द्विवेदी की जीवनी बताते हैं। श्री हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म सन 1907 में बलिया, उत्तर प्रदेश जिले के आरत दुबे का छपरा नामक गांव में हुआ था। काशी में उन्होंने प्रवेशिका इंटर व ज्योतिष में आचार्य की परीक्षा उत्तीर्ण की। पहले वे मिर्जापुर के एक विद्यालय में अध्यापक हुए। वहाँ पर आचार्य क्षितिज मोहन सेन ने इनकी प्रतिभा को पहचाना और वे उन्हें अपने साथ शांति निकेतन ले गए। इसके बाद इन्होंने काशी हिंदू विश्वविद्यालय, वाराणसी एवं पंजाब विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग के अध्यक्ष पद को सुशोभित किया। सन उन्नीस सौ उनचास में लखनऊ विश्वविद्यालय ने द्विवेदी के पांडित्य और साहित्य सेवा का अभिनंदन करते हुए उन्हें डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की उपाधि में सम्मानित किया था। 19 मई उन्नीस उन्नीस सौ उन्यासी को आचार्य द्विवेदी जी का देहावसान हो गया, यानी उनकी मृत्यु हो गई। इनकी रचनाएं सूर साहित्य, हिंदी साहित्य की भूमिका, कबीर सूरदास और उनका काव्य, प्राचीन भारत का कला विकास, नाथ संप्रदाय, विचार वितर्क, अशोक के फूल, बाणभट्ट की आत्मकथा, अनामदास का पोथा आदि इनके महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं। इनकी भाषा शैली, द्विवेदी जी की भाषा शैली संस्कृत निष्ठ है। इनकी भाषा में संस्कृत तत्सम शब्दों की प्रधानता है। उर्दू फारसी शब्दों में मुहावरे भी मिलते हैं। ये हिंदी के प्रौढ़ शैलीकार हैं। प्रस्तुत पुस्तक में उनका नाखून क्यों बढ़ते हैं निबंध संकलित है। साहित्य में स्थान, द्विवेदी जी हिंदी साहित्य के शीर्षस्थ निबंधकार एवं समीक्षक हैं। द्विवेदी जी अद्वितीय शैली के उपन्यासकार, मानवतावादी विचारधारा के प्रबल प्रवक्ता एवं भारतीय संस्कृति के अनन्य उपासक के रूप में सम्मानित हैं। शुक्लोत्तर युग के आप सर्वश्रेष्ठ निबंधकार हैं। निबंधकार की भाषा भाषा शैली अद्भुत तथा शब्द संपदा अद्वितीय है। लेखक ने प्रस्तुत निबंध में सभी भाषाओं, शैलियों, शब्दों, भाषा रूपों का समुचित सामंजस्य किया है। अपराजय जीवनी, सखी, नीरस, कठोर चट्टानों के मध्य प्रतिकूल परिस्थितियों में जीते हुए भी वह पुष्पों से लदा रहता है। केंद्रीय भाव, कुटज शिवलिक शिवालिक की नीरस और कठोर चट्टानों में उगने वाले एक ठिगने से वृक्ष का नाम है। शिवालिक का अर्थ है शिवा की उल्के अथवा शिव की जटाजूट का निचला हिस्सा। धन्यवाद दोस्तों।